हाँ तो फ्रेंड्स, चलिए आज हम आपके लिए लाए हैं सेकंड सेमेस्टर का history honours core paper four, ठीक ना। Second semester history honours core paper four, इसमें क्या क्वेश्चन आएंगे, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, कितना समय मिलेगा, कैसे बनाने हैं, आपको सारा कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, समय आपके तीन घंटे होंगे पूरा का पूरा क्वेश्चन करने में। लिखित क्वेश्चन होगा, सब लिखना होगा, ऑब्जेक्टिव नहीं होगा। ऑब्जेक्टिव दस क्वेश्चन होंगे केवल, ठीक, और सत्तर नंबर क्वेश्चन लिखने होंगे। फुल मार्क्स आपका अस्सी होगा। सारे चीज़ जान लिए। अब हम देखते हैं क्वेश्चन। प्रश्न एक आपको बनाना है। प्रश्न एक का ए और बी एकदम कंपलसरी बनाना ही बनाना है, ठीक ना, अनिवार्य है। उसके बाद बाकी जितने बचते उसमें से किसी चार को बनाना है आपको। तो देखिए, किन्हीं पांच प्रश्न के उत्तर देना है, जिसमें से एक बनाइएगा, उसके बाद चार आप जो बनाइएगा उससे इनको कोई मतलब नहीं, लेकिन एक बनाना ही बनाना है। इसमें क्या है, दस ऑब्जेक्टिव है और पाँच पाँच अंक के दो हैं, ठीक। अब देखते हैं ऑब्जेक्टिव। सबसे पहले, किस देश को यूरोप का मरीज कहा जाता है? यूरोप एक महादेश है, आपको मालूम है, और उसका मरीज किसे कहा जाता है? हालांकि यह बहुत खूबसूरत है, लेकिन फिर भी इसे मरीज कहा जाता है। टर्की, किसे? टर्की को या तुर्की को, जो बोलेंगे दोनों सही है, टर्की तुर्की, ठीक। यूरोप का मरीज। उसके बाद क्या आता है, मुक्तिदाता जार। मुक्तिदाता जार किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर द्वितीय को। मुक्तिदाता जार मतलब क्या होता है? जार मतलब होता है राजा, ठीक ना। अलेक्जेंडर द्वितीय रूस के राजा थे, उसे कहा जाता है मुक्तिदाता जार। जार मतलब होता है राजा, लेकिन जार मतलब हम लोग के यहाँ पे पानी रखने वाला जार माना जाता है, ठीक ना। सही बात है, मजाक क्या। <laughs> देखिए, रक्त एवं लोह की नीति या फिर लोह एवं रक्त की नीति, जो बोलेंगे रक्त एवं लोह की नीति, ठीक ना, या लोह एवं रक्त की नीति किसने अपनाई थी? बिस्मार्क ने। किसने अपनाई थी? बिस्मार्क ने, ठीक, इसे ने अपनाई थी। उसके बाद डी नंबर, प्रथम विश्व युद्ध आरंभ कब हुआ था? तो प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ था उन्नीस सौ चौदह में, तो चार साल तक चला था, उन्नीस सौ अठारह तक, ठीक ना। तो इसका आंसर हो गया वन। उसके बाद देखिए ई नंबर क्वेश्चन, यानी कि पांचवा नंबर क्वेश्चन, जब उन्नीस सौ सत्रह में रूस की क्रांति हो रही थी, उन्नीस सौ सत्रह में रूस की क्रांति के समय रूस का जार यानी कि रूस का राजा, ठीक ना, पानी रखने वाला जार नहीं, राजा, रूस का राजा कौन था उन्नीस रूस की क्रांति के समय? तो जार निकोलस द्वितीय, ठीक। जार निकोलस द्वितीय कौन थे? रूस का जार थे, यानी कि रूस का राजा थे या फिर शासक थे, जो बोलिएगा। पेरिस शांति सम्मेलन कब हुआ था? तो पेरिस शांति सम्मेलन हुआ था जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस में, जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस में। और राष्ट्र संघ की स्थापना, राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? जो अभी संयुक्त राष्ट्र संघ के नाम से जाना जाता है, इसे पहले राष्ट्र संघ कहा जाता था, और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बीस ईस्वी में, ठीक है ना। पेरिस शांति सम्मेलन जो हुआ था उसके एक साल बाद उन्नीस सौ बीस में, ठीक।
बाद में इसे राष्ट्र संघ बना दिया गया 1945 में, संयुक्त राष्ट्र संघ बना दिया गया राष्ट्र संघ से। द्वितीय विश्व युद्ध हुआ ना उसके कारण ही। उसके बाद फांसीवाद, फांसीवाद के जनक कौन थे? तो फांसीवाद के जनक थे बैटी सॉरी बेनिटो मुसोलिनी। और ये कहाँ के राजा थे? इटली के। इटली के राजा बोलिए या फिर शासक बोलिए, मुसोलिनी इटली के राजा थे, ठीक ना। और ये हिटलर के काफ़ी करीब थे, बहुत करीब, हिटलर से काफ़ी बार मिलते रहते थे। देखिए नाजीवाद का जनक कौन थे? तो नाजीवाद के जनक कौन थे? हिटलर, वही हिटलर, ठीक ना। खौफ को इतना खौफ कर दिया था। और हिटलर जर्मनी का राजा था, मालूम होना चाहिए। द्वितीय विश्व युद्ध कब आरंभ हुआ था? तो द्वितीय विश्व युद्ध आरंभ हुआ था एक सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस को और दो सितंबर 1945 को खत्म हुआ था, ठीक। और किन किन देशों में बम गिराया गया था और कहाँ कितनी हानि हुई थी आप हमें कमेंट में बताइएगा अगर आपको मालूम है तो। देखिए निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर संक्षिप्त टिप्पणियाँ लिखना है, शॉर्ट नोट लिखना है, पाँच नंबर मिलेंगे एक नोट लिखने के, ठीक। बी नंबर वन का बी है, वन का बी। यहाँ पे आपको पाँच पाँच के आंसर हैं, एक क्वेश्चन पाँच अंक का है, आपको दो नोट लिखने हैं, शॉर्ट नोट या फिर संक्षिप्त टिप्पणी हिंदी में बोले तो। किसके ऊपर? लेनिन के ऊपर लिख सकते हैं, सेब्रे की संधि के ऊपर लिख सकते हैं, बर्लिन कांग्रेस के ऊपर लिख सकते हैं, या फिर 1917 में जो रूस की क्रांति हुई थी उससे क्या क्या प्रभाव हुए, रूस को क्या क्या हानि हुई, उन पर लिख सकते हैं, ठीक। शॉर्ट नोट छोटा सा डेढ़ पेज में लिख दीजिए, एक से डेढ़ पेज में। उसके बाद देखिए यहाँ से पंद्रह अंक का क्वेश्चन शुरू होता है, फिफ्टीन मार्क्स। इसमें क्या है कि आपको चार ही क्वेश्चन बनाने हैं, पूरे दो से जितने आठ तक या फिर नौ तक क्वेश्चन है उनमें से केवल चार को ही बनाने हैं आपको, यानी कि पंद्रह चौका साठ नंबर के इधर बनाना है, एक नंबर में बीस मार्क्स का आपका कवर हो गया है, ठीक। तो अस्सी हो जाएंगे टोटल। देखिए क्या क्या क्वेश्चन है सुनिए। रूस के जार यानी रूस के राजा अलेक्जेंडर द्वितीय द्वारा किए गए सुधार, रूस के राजा जो थे अलेक्जेंडर द्वितीय, उसने उन्होंने कौन कौन से सुधार किए थे, ठीक ना, उन्हीं को आपको बताना है कि रूस की क्रांति हो रही थी उस समय हुए ये ये सुधार किए। दूसरा नंबर क्वेश्चन, ठीक, तीन नंबर क्वेश्चन क्या है, प्रथम विश्व युद्ध के कारण एवं परिणामों का विवरण दीजिए कि प्रथम विश्व युद्ध क्यों हुआ था, उसके कारण क्या थे और उसका परिणाम क्या हुआ, क्या क्या क्षति हुई, ठीक, इन सबको लिखना है आपको। चार नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है, <clears throat> 1917 की रूस की क्रांति, रूसी आंदोलन या फिर क्रांति, ठीक ना, के स्वभाव, कारण और महत्व पर परीक्षण करें। रूस की क्रांति को लेकर काफ़ी क्वेश्चन दे दिए हैं इन्होंने, ठीक ना, तो आप इसे अच्छा से पढ़ लीजिएगा। आधुनिक रूस में लेनिन द्वारा, सॉरी, आधुनिक रूस में लेनिन के दोनों का उल्लेख करें, दोनों का उल्लेख करें, ठीक ना। मतलब ये कहना चाहता है क्वेश्चन में कि आधुनिक जो रूस है ना, वर्तमान रूस में अभी लेनिन ने कौन कौन सी चीज़ें बनाई हैं, क्या कौन कौन सी चीज सुधार किए हैं, प्रशासनिक सुधार, ठीक ना, उन सभी के बारे में आपको बताना है।
क्या क्या देन है उनकी। पेरिस शांति सम्मेलन पर निबंध लिखना है। पेरिस शांति सम्मेलन जो हुआ था 1919 में, ठीक है ना, इस पर आपको निबंध लिखना है कि क्या क्या इसमें बातें रखी गई थी। सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए, राष्ट्र संघ की असफलता के कारण को लिखें। जो राष्ट्र संघ था उसकी क्या क्या असफलताएं थी, क्या क्या कमजोरी थी जो बाद में संयुक्त राष्ट्र संघ के नाम से उभरा, ठीक। एट नंबर क्वेश्चन देखिए, इटली में बेनिटो मुसोलिनी, जो इटली का राजा था बेनिटो मुसोलिनी के उत्थान का वर्णन करें, वह क्यों इतना महान बना था, ठीक ना, उसके बारे में बताना है। नाइन नंबर क्वेश्चन, द्वितीय विश्व युद्ध के घटनाओं एवं परिणामों का वर्णन करें। द्वितीय युद्ध में कौन कौन सी घटनाएं हुई और उनका परिणाम क्या किया हुआ। इनमें से किसी चार पे बनाना है। क्वेश्चन नंबर दो से लेकर नाइन तक के किसी चार ही क्वेश्चन को बनाइएगा, ठीक ना, ज़्यादा नहीं बनाना है। और सभी क्वेश्चन इजी है। मुझे नहीं लगता कि कोई भी स्टूडेंट जो दिन में केवल दो घंटा पढ़ता हो, एक घंटा पढ़ता हो ना, वो आराम से इन सभी क्वेश्चनों को कर सकता है और बखूबी कर क्या सकता है, सेवेंटी फाइव परसेंट मार्क्स भी ला सकता है। तो अगर आप अच्छे से पढ़ते हो अगर दिन में केवल एक घंटा, ठीक ना, अपना ऑनर्स पेपर, तो आप आसानी से कर सकते हैं। तो थैंक यू, नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। अब आपको बताना है कि द्वितीय विश्व युद्ध में जब जापान में बम गिराया गया था, ठीक ना, तो किन किन शहरों में गिराया गया था। चलिए देखते हैं कौन कौन पढ़ने वाले हैं, कितने कितना दम। <laughs> तो फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। पढ़िए और अपने हक के लिए लड़िए। दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा जिनके पास ये question paper नहीं है या फिर जो लोग बीए कर रहे हैं उन तक यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा। थैंक यू. और सब पढ़िए और अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा, क्योंकि जान है तो जहान है।